नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand सरकार के खिलाफ अभ्यर्थियों ने किया हंगामा। प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों ने सीएम हेमंत सोरेन के विरोध में हंगामा किया है। अभ्यर्थियों ने नियोजन नीति और परीक्षा में बदलाव के खिलाफ हंगामा किया। अभ्यर्थियों ने कहा है कि यह फैसला छात्रों के हित में नहीं है। विरोध प्रदर्शन Ranchi विश्वविद्यालय के सेंट्रल लाइब्रेरी के बाहर किया गया, जिसमें करीब सौ छात्र शामिल हुए। विरोध कर रहे छात्रों ने कहा है कि प्रतियोगिता परीक्षा में जनजाति और क्षेत्रीय भाषा को हटा दिया गया है, केवल हिंदी और अंग्रेजी में परीक्षा ली जाएगी, जो झारखंडी हित में नहीं है। हम इतने दिनों से जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा की तैयारी करते आए हैं, अब अंग्रेजी में परीक्षा देनी होगी तो हम कैसे पास करेंगे। ऐसे भी हमारा उम्र बढ़ता चला जा रहा है और सरकार जो भी नियम लागू करती है वह हमारे हित में नहीं होती, तो फिर इसे लागू क्यों करती है। हमारी सरकार से मांग है कि अभी जो नियम लागू करने जा रही है इस पर फिर से विचार करे और Jharkhand छात्रों के हित में काम करे। 18 जनवरी से शुरू होगी सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से सात की परीक्षा। राज्य के सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से सात तक होने वाली अर्धवार्षिक परीक्षा की तिथि में बदलाव किया गया है। पहले यह परीक्षा 16 जनवरी से होने वाली थी। Jharkhand में मनाए जाने वाले टूसू पर्व को देखते हुए Jharkhand शिक्षा परियोजना ने परीक्षा तिथि में परिवर्तन करते हुए 18 जनवरी से अर्धवार्षिक परीक्षा लेने का फैसला किया है। परीक्षा 18, 19 और 20 जनवरी को ली जाएगी। बता दें कि कक्षा एक से सात तक अर्धवार्षिक परीक्षा आगामी 16 से 18 जनवरी तक विद्यालय स्तर पर आयोजित होनी थी। 16 जनवरी से राज्य भर में टूसू पर्व मनाया जाता है। इसे देखते हुए Jharkhand मुक्ति मोर्चा के बहरागोड़ा विधायक समीर कुमार मोहंती ने शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को बीते दिन एक पत्र लिखा था। पत्र में उन्होंने टूसू पर्व का हवाला देते हुए परीक्षा की तिथि में परिवर्तन करने की मांग की थी। saraykela kharsawa में मजदूरों को लेकर जा रही गाड़ी टकराने से सात की मौत। Jharkhand के saraykela kharsawa में गुरुवार सुबह भीषण सड़क दुर्घटना हो गई। इस हादसे में सात लोग मारे गए हैं, जबकि आठ लोग गंभीर रूप से घायल हैं। कुल घायलों की संख्या करीब एक दर्जन बताई जा रही है। कहा जा रहा है कि मृतकों की संख्या में इजाफा भी हो सकता है। घटना saraykela kharsawa की है। घटना के संबंध में मिली जानकारी के मुताबिक saraykela kharsawa में राजनगर चाईबासा मुख्य मार्ग पर अनियंत्रित पिकअप वैन दुर्घटनाग्रस्त हो गई। सुबह काफी कोहरा था। करीब 20 मजदूरों को लेकर पिकअप वैन कार्यस्थल की ओर जा रहा था। राजनगर चाईबासा मुख्य मार्ग पर पिकअप वैन पलट गया है। हादसा इतना भीषण था कि मृतकों के शव इधर के उधर बिखर गए। Jharkhand में नए सिरे से बनेगी नियोजन नीति, दसवीं बारहवीं पास अनिवार्यता हटेगी। Jharkhand में दोबारा नियोजन नीति बनेगी। मुख्य सचिव ने निर्देश दिया है कि पुरानी नियमावली के मुताबिक ही नई नियोजन नीति बनाए और स्वीकृत के लिए सरकार को भेजे। गौरतलब है कि Jharkhand की मौजूदा Hemant सरकार द्वारा बनाई गई नियोजन नीति को Jharkhand हाईकोर्ट ने 16 दिसंबर को असंवैधानिक बताते हुए रद्द कर दिया है। कोर्ट ने नियोजन नीति के खिलाफ दायर की गई याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा था कि इसमें संविधान के अनुच्छेद 14 और अनुच्छेद 16 का खुला उल्लंघन है।
बता दें कि नियोजन नीति में राज्य की थर्ड और फोर्थ ग्रेड की नौकरी में Jharkhand से ही दसवीं और बारहवीं पास करने वाले युवाओं को मौका मिलेगा। क्षेत्रीय भाषा की सूची से हिंदी को हटाकर उर्दू को शामिल किया गया था। मिली जानकारी के अनुसार Jharkhand में तृतीय एवं चतुर्थ वर्गीय पदों पर नियुक्ति के लिए राज्य से ही दसवीं और बारहवीं करने की वैधता नई नियोजन नीति में खत्म की जाएगी। Jharkhand में छुट्टी पर घर आए आर्मी जवान की हत्या। Jharkhand में आर्मी के जवान की निर्मम हत्या कर दी गई है। जवान छुट्टी पर घर आया था। मामला बुधवार देर रात का है। बताया जाता है कि जवान सोने की तैयारी कर रहा था, तभी अपराधियों ने हमला कर दिया। हत्या की वजह फिलहाल स्पष्ट नहीं है। पुलिस मामले की छानबीन में जुटी है। बता दें, आर्मी जवान की हत्या की घटना Jharkhand के गुमला जिला अंतर्गत सदर थाना क्षेत्र के खोरा जामाटोली में हुई है। बताया जाता है कि चार से पाँच की संख्या में आए अज्ञात अपराधियों ने जवान पर तेज धारदार हथियार से हमला किया। हमले में बुरी तरह से घायल जवान की मौके पर ही मौत हो गई। मृत जवान की पहचान परना उरांव के रूप में की गई है। पुलिस ने मामले दर्ज कर लिया है। Jharkhand में एक सौ सैंतीस सहायक शिक्षकों ने छोड़ी नौकरी। Jharkhand में प्रमाण पत्र सत्यापन के क्रम में एक सौ सैंतीस पारा शिक्षकों ने नौकरी छोड़ दी है और सतासी के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाई है। वहीं तेरह पारा शिक्षकों पर आपराधिक मामले दर्ज हैं। यहाँ बताते चले कि राज्य के इकसठ हजार पारा शिक्षकों में से तिरपन हजार इक्यावन पारा शिक्षक के प्रमाण पत्र का सत्यापन हो गया है। वहीं इक्यासी सौ चौवन शिक्षकों के प्रमाण पत्र का सत्यापन नहीं हो सका है। जिले के द्वारा जमा रिपोर्ट के अनुसार राज्य भर में तीन सौ पंचानवे ऐसे पारा शिक्षक हैं जिन पर अलग अलग कारणों से कार्रवाई की गई है या इसकी प्रक्रिया चल रही है। शिक्षा सचिव के रवि कुमार के द्वारा बुधवार को की गई समीक्षा बैठक में इसकी जानकारी दी गई है। आदिवासी आंदोलन के कारण घटी जैन तीर्थयात्रियों की संख्या। पारसनाथ पर दावेदारी को लेकर मधुबन में 10 जनवरी को हुए आदिवासी मूलवासी के महाजुटान आंदोलन के बाद जैन तीर्थयात्री वापस लौटने लगे हैं। दो दिन में करीब डेढ़ हजार तीर्थयात्री पारसनाथ से लौट गए हैं। इनमें ज़्यादातर तीर्थयात्री गुजरात, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के शामिल थे। साथ ही पारसनाथ आने वाले जैन तीर्थयात्रियों के आठ संघों ने भी अपनी यात्रा रद्द कर दी है। आदमखोर तेंदुए को देखते ही गोली मारेगा प्रशासन। Jharkhand में एक आदमखोर तेंदुआ को बेहोश करने या पिंजड़े में कैद करने की कोशिशें असफल रहने के बाद राज्य का वन विभाग उसे देखते ही गोली मारने का आदेश जारी करने पर विचार कर रहा है। एक अधिकारी ने बृहस्पतिवार को यह जानकारी दी है। बता दें, आदमखोर तेंदुए ने अब तक चार बच्चों की जान ले चुका है। तेंदुए से निपटने के लिए प्रशासन एक्शन मोड में है। हैदराबाद निवासी प्रसिद्ध शिकारी नवाब शफ़त अली खान को तेंदुए को पकड़ने में मदद के लिए यहाँ बुलाया गया है।
Ranchi नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस आज रद्द। Jharkhand की राजधानी Ranchi से नई दिल्ली जाने वाली राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन आज नई दिल्ली के लिए रवाना नहीं होगी। यह ट्रेन आज रद्द रहेगी। लिंक रेक के विलंब से चलने की वजह से यह निर्णय लिया गया है। दक्षिण पूर्व रेलवे Ranchi मंडल के जनसंपर्क विभाग ने गुरुवार 12 जनवरी को यह जानकारी दी है। दक्षिण पूर्व रेलवे की ओर से बताया गया है कि लिंक रेक के विलंब से चलने की वजह से ट्रेन संख्या दो जीरो चार जीरो सात Ranchi नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन के प्रस्थापन समय में परिवर्तन किया गया है। यह ट्रेन 12 जनवरी को नई दिल्ली के लिए प्रस्थान नहीं करेगी। आमतौर पर राजधानी एक्सप्रेस शाम छः बजकर पच्चीस मिनट पर Ranchi से चलती है। जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर परीक्षा से पूर्व विषय में दिया बदलाव का अवसर। जैक की मैट्रिक इंटर परीक्षा 2023 के परीक्षार्थियों को अपने विषय में बदलाव का अवसर दिया गया है। जैक द्वारा पत्र में कहा गया है कि मैट्रिक परीक्षार्थी 12 जनवरी से 23 जनवरी तक व इंटर के परीक्षार्थी 13 जनवरी से 24 जनवरी तक आवेदन दे सकते हैं। आवेदन ऑनलाइन वेबसाइट jac dot Jharkhand dot G O V dot in के माध्यम से जमा लिया जाएगा। परीक्षार्थी अपने जमा परीक्षा फॉर्म को ऑनलाइन देख सकते हैं। विषय के साथ साथ विद्यार्थी अपने द्वारा दी गई अन्य जानकारी भी आवश्यकता अनुसार संशोधित कर सकते हैं। विद्यार्थी द्वारा संशोधन के लिए दिया गया आवेदन विद्यालय के पास अग्रसारित होगा। मकर संक्रांति के साथ मनाया जाता है टूसू पर्व। टूसू पर्व Jharkhand के कुर्मी और आदिवासियों का सबसे महत्वपूर्ण पर्व है। यह जाड़ों में फसल कटने के बाद पौष के महीने में मनाया जाता है। यह पर्व 15 दिसंबर से लेकर मकर संक्रांति तक लगभग एक महीने तक मनाया जाता है। टूसू का शाब्दिक अर्थ ही कुंवारी है। वैसे तो Jharkhand के सभी पर्व त्यौहार प्रकृति से जुड़े हुए हैं, लेकिन टूसू पर्व का महत्व कुछ और ही है। बता दें, टूसू पर्व के इतिहास का कुछ खास लिखित स्रोत नहीं है, लेकिन इस पर्व में बहुत से कर्म कांड होते हैं और यह अत्यंत ही रंगीन और जीवन से परिपूर्ण त्यौहार है। सरना और सनातन एक ही मां के पुत्र। हिंदू जागरण मंच के क्षेत्र संगठन मंत्री और आरएसएस के वरिष्ठ प्रचारक सुमन कुमार ने कहा है कि लोभ और धोखा देकर कराया जा रहा मतांतरण महापाप है, इसे रोकना होगा। साथ ही जो लोग इस अवैध काम में लगे हुए हैं उन्हें कड़ी सजा दिलानी होगी। अवैध मतांतरण को रोकने की जिम्मेदारी हम सभी की है। हमारे लिए पूरे समाज को आगे आना चाहिए। हमारी निष्क्रियता के कारण हमारे भाई बहन मतांतरित हो रहे हैं। इसके लिए ऊंच नीच का भेद समाप्त कर हमें समरस समाज की स्थापना करनी है। सुमन कुमार बुधवार को खूंटी जिला के रनिया प्रखंड मुख्यालय में हिंदू जागरण मंच की ओर से आयोजित सरना सनातन महासम्मेलन को संबोधित कर रहे थे।
झरिया अग्नि प्रभावित क्षेत्र के 70 डेंजर जोन से हटाए जाएंगे 12,000 परिवार। झरिया अग्नि प्रभावित क्षेत्र के पाँच सौ पंचानवे साइट में से 70 क्षेत्र अति खतरनाक है, इसलिए इन क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को सुरक्षित जगहों पर विस्थापित करने का निर्देश केंद्रीय कोयला सचिव अमृतलाल मीणा और राज्य के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने बुधवार को संयुक्त रूप से संबंधित विभाग के अधिकारियों को दिया। दोनों अधिकारियों ने इसके लिए जिला प्रशासन और बीसीसीएल से जुड़े अधिकारियों को अगले तीन माह में पूरी प्रक्रिया को अंजाम देने को कहा है। Ranchi के एक और राशन डीलर का लाइसेंस रद्द। कांके में 70 से 80 प्रतिशत लाभुकों को फर्जी तरीके से पर्ची निकालकर राशन देने के मामले में जिला प्रशासन ने कार्रवाई की है। जिला प्रशासन ने कांके के राशन डीलर प्रवेश कुमार का लाइसेंस रद्द कर दिया है। लाभुकों की शिकायत पर जांच के बाद यह कार्रवाई की गई है। बता दें कि राशन कार्डधारियों ने आपूर्ति ऑफिस में प्रवेश कुमार के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी। डीलर पर अनियमितताओं के कई आरोप लगे थे। डीलर पर कम राशन देने, मापतौल में गड़बड़ी और गलत व्यवहार करने की शिकायत दर्ज की गई थी। धन्यवाद।
यदि।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.